Hi guys, welcome to question bank craft. आज हम अपने प्यारे से लड्डू गोपाल जी के लिए जन्माष्टमी स्पेशल एक और बहुत ही सुंदर और एकदम यूनिक स्टाइल की ड्रेस बनाएंगे। तो गाइस, इससे पहले भी बहुत सारी जन्माष्टमी स्पेशल ड्रेसेस के वीडियोस मैं ऑलरेडी पोस्ट कर चुकी हूँ अपने चैनल पे। और जैसे मैंने आपको कुछ टाइम पहले बताया था कि हमारी जन्माष्टमी की सीरीज़ भी स्टार्ट हो गई है। डेली मैं कोशिश करूंगी कि एकदम यूनिक, वैसे हम यूनिक वीडियोज़ ही पोस्ट करते हैं और आपको पसंद भी बहुत ज़्यादा आते हैं हमारे वीडियो, तो मैं आगे बहुत ही अच्छे अच्छे आइडियाज़ लाने वाली हूँ। तो अगर आप डेली उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर अभी तक आपने नहीं किया हो तो। और गाइस, जैसे अभी तो मैं आपको कंटिन्यू में पोशाक वगैरह बनाना सिखा ही रही हूँ जन्माष्टमी के लिए, और आगे भी ये सब कुछ हम बनाना आपको सिखाते ही रहेंगे। इसके अलावा कल से मैं एक छोटी सी जन्माष्टमी रिलेटेड सोफ़ा, सिंहासन, मुड्डा चेयर, इन सब की सीरीज़ भी स्टार्ट कर रही हूँ। फाइव सिक्स वीडियोज़ आपको कंटिन्यूसली इस टॉपिक पे मिलेंगे। मैं चाहती हूँ कि मैं आपको हर तरीके की चीज़ यहीं पे बनाना सिखा दूँ ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो जन्माष्टमी की डेकोरेशन करने में। और गाइस, साथ में एक और ज़रूरी बात कि मेरा एक और यूट्यूब चैनल है जो मेरा आर्ट के रिलेटेड चैनल है, जिसका नाम है easy day to day life. वहाँ पे मैं फादर्स डे के रिलेटेड वीडियोस पोस्ट कर रही हूँ। ज़्यादा बड़े वीडियो नहीं होते हैं, वन वन मिनट के ही वीडियोस वहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे और बहुत ही ब्यूटीफुल डी I wise वहाँ पे मैं बनाना सिखाती हूँ। उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। करंटली फादर्स डे के डी I Y वहाँ पे चल रहे हैं, तो आप उसको भी ज़रूर देखें। चलिए फिर अब जल्दी से पोशाक बनाना स्टार्ट करते हैं। आज हम बनाने वाले हैं चार नंबर के kanhaji की पोशाक। तो गाइस, ये है kanhaji की पोशाक बनाने के लिए मेजरमेंट चार्ट। मैंने इस पूरे चार्ट पे ना एक डिटेल्ड वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो गाइस, आज हम बना रहे हैं चार नंबर के kanhaji की पोशाक, क्योंकि मेरे लड्डू गोपाल जी चार नंबर के हैं। तो यहाँ पे इसके लिए घेरे की लेंथ मैंने ली है चालीस इंच और इसकी विड्थ यानी कि चौड़ाई हमने यहाँ पे ली है फाइव इंच। तो गाइस, kanhaji की जन्माष्टमी स्पेशल पोशाक बनाने के लिए यहाँ पे मैंने रोज़ पिंक कलर का बहुत ही शाइनी इस टाइप का फैब्रिक लिया है। ये देखिए, इसकी मैंने यहाँ पे चालीस इंच लंबी पट्टी कट कर ली है और इसकी जो विड्थ है यानी कि चौड़ाई वो यहाँ पे हमने पाँच इंच रखी है। अब देखिए गाइस, इसमें आपको क्या करना है, आपने इस तरीके से पट्टी काट लेनी है अपने kanhaji के हिसाब से। उसके बाद तीन तरफ से इसको हल्का हल्का फोल्ड करके आपको स्टिच करना है। जैसे देखिए, मैंने तो इसको बैक साइड से अच्छे से स्टिच कर लिया है यहाँ पे हल्का हल्का फोल्ड करके तीन तरफ से। एंड गाइज, अब हमें इसमें सिंपली फ्रिल डालनी है। तो फ्रिल तो डालना मैंने आपको पहले के बहुत सारे वीडियोस में बताया है। ये देखिए, अगर आप शुरू से एक थंब का गैप रख रहे हैं तो एक थंब का गैप रखें, या फिर अगर आप एक एक इंच पे फ्रिल डालना चाह रहे हैं तो वैसे भी रख सकते हैं।
और ये देखिए गाइज, ये हमने अपने प्यारे से लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही सुंदर सा घेरा तैयार कर लिया है पोशाक का। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसमें अच्छे से फ्रिल डाल लिया, आपको भी कुछ इसी तरीके से फ्रिल डालनी है अपने kanhaji के हिसाब से। तो ये गाइज एक हमारा प्लेन बेस तैयार हो गया। पहले मैं आपको चोली दिखाती हूँ चार नंबर के kanhaji की। नाप के साथ मैं आपको चोली दिखा देती हूँ। हम चोली अटैच करेंगे, उसके बाद मैं इस पर डेकोरेशन आपको करके दिखाऊंगी। तो गाइज चार नंबर के kanhaji के लिए यहाँ पे देखिए मैंने बुकरम की स्ट्रिप कट की है। मैं आपको इसका मेजरमेंट बताती हूँ। तो चार नंबर के kanhaji के लिए यहाँ पे चोली की लेंथ मैंने छः इंच रखी है और चोली की विड्थ यहाँ पे हमने ज़ीरो पॉइंट नाइन इंच रखी है। तो गाइज ये जो मैंने यहाँ पे आपको चोली का नाप दिया है ना, उस हिसाब से आपको बुकरम की स्ट्रिप कट करनी है। तो गाइज ये मैंने सेम वही फैब्रिक ले लिया है। यहाँ पे देखिए इस फैब्रिक को हमने बुकरम की स्ट्रिप से इतना एक्स्ट्रा लिया है। ये देखिए यहाँ पे हमने एक्स्ट्रा लिया है ताकि हम इसको अंदर की तरफ इस तरीके से लेते हुए अच्छे से कवर कर सकें। मैं पहले इसको यहाँ पे इस तरीके से कवर कर लूँगी। यहाँ पे आप चाहें तो एज it is इस पर सिलाई भी लगा सकते हैं, ग्लू से भी आप इसको कवर कर सकते हैं। अब उसके बाद ये टॉप वाला हिस्सा है ना, ये भी मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा लिया था ताकि अंदर की तरफ मैं इसको भी फोल्ड कर सकूं। तो ऐसे हम कवर करेंगे। तो गाइस ये देखिए चोली के लिए हमने दोनों स्ट्रिप्स को फैब्रिक से बहुत ही अच्छे से यहाँ पे कवर कर लिया इस टाइप से। अब मैं इनको आपस में इस तरीके से वी शेप में ज्वाइन कर दूंगी। तो गाइज़ ये मैंने इनको वी शेप में जोड़ लिया है। अब यहाँ पे मैं इसके ऊपर स्टोन वर्क करने वाली हूँ। तो गाइज़ अब यहाँ पे मैंने सर्कुलर शेप की येलो कलर में कुंदन ले लिए हैं और इनको मैं इसके ऊपर कुछ इस तरीके से लगाने वाली हूँ। यहाँ पे मैंने अंदाज़ा ले लिया है, मैं उस तरफ ला रही हूँ लगा रही हूँ इनको, जो बेसिकली kanhaji के शोल्डर्स पे आएगा। जब लड्डू गोपाल जी पहनेंगे ना इसको तो उनके शोल्डर पे ही आएगा। तो ये देखिए गाइज इसका कुछ इस तरीके से आपको डिज़ाइन रखना है। सेम ये चीज़ यहाँ पे भी मैं ग्लू से क्रिएट कर देती हूँ। और ये देखिए गाइस ये यहाँ पे हमने अपने kanhaji की चोली को वी शेप में जॉइन करके घेरे के साथ अटैच भी कर लिया है। चोली को घेरे के साथ कैसे अटैच करते हैं वो मैंने पहले के बहुत सारे वीडियोस में बताया हुआ है, तो इसमें तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अब रहती है बात हमारे kanhaji की पोशाक के बेस को सजाने की, जिसके लिए भी यहाँ पे मैं ये ही येलो कलर की स्टोन यूज़ कर रही हूँ गाइस, जो हमने चोली में यूज़ किए थे। तो गाइस मैं बेसिकली यहाँ पे इस पोशाक पे ना जगह जगह पे इन स्टोन्स को इस तरीके से इक्वली गैप मेंटेन करते हुए लगाऊंगी। और ये देखिए गाइस यहाँ पे हमने गैप मेंटेन करते हुए पूरे घेरे पे बहुत ही सुंदर तरीके से स्टोन्स को लगा लिया है। और ये देखिए गाइस ये हमारे प्यारे से लड्डू गोपाल जी के लिए जन्माष्टमी स्पेशल बहुत ही सुंदर सी पोशाक बनके तैयार है। ये पोशाक ना बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है और इसको बनाने के लिए ना आपको कोई ज़्यादा मटेरियल की भी ज़रूरत नहीं है। हमने सिर्फ स्टोन्स और फैब्रिक का यूज़ करके इस पोशाक को बनाया है, बाकी बुकरम का यूज़ किया है चोली में हमने।
So friends, I hope आज का ये अमेजिंग सा वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को भी सब्सक्राइब करें रोजाना इसी तरीके की क्रिएटिव एंड यूनिक वीडियोस को देखने के लिए। और गाइज मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये simple plus beautiful and unique dress आपको कैसी लगी। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe. Thanks for watching guys.